110 करोड रुपए की सेटलमेंट सेवी ने 2023 में 58 अलग लग कंपनेश के साथ सेटलमेंट की और उसमें सेवी को मिले 110 करोड रुपए अब आप पूछेंगे कि ये सेटलमेंट क्या होती है जब भी कोई छोटी से लेके बड़ी काप नहीं सेटलमेंट करना चाहते है हम आपको एक अबाउंट देंगे और आप इस केस में आगी की इन्वेस्टिगेशन मत कीजेगा इसमें बेसिकली ना मैं एक्सेट करूँगा ना मैं रिचेक्ट करूँगा सारका सारा क्लेम एस इस रफा दफा हो जाएगा इस ही को अच्छी बाशा में सेटलमेंट कहते हैं सिविका ये रूल आया है यूएस की सेसी सेक्यूरिटी जन एक्सचेंज कमिशन से पिक्चर क्या होगा लेट्स गेट सारटेड विशन साल दिसमबर में आठ केसिस और मार्च में नो और ऐसे कर करके टोटल में इलाके करीब 58 केसिस थे जहां पे छोटी कंपनी से लेके बड़ी कंपनी तक जाहे वो एक इन्वेस्टमेंट फर्म हो, लिस्टेड कंपनी हो, स्टॉक ब्रोकर हो, एक्शेंज रिक्मिला हो, इंडिविजिल हो, फिल्म प्रिवेंसर हो, ओवर्सी बिजनेस हो, या हो कोई इंटरनेशनल बैंक इन सब के साथ टोटल में इलाके करीब 110 करोड रुपे की सेट्लमेंट की गई, तीन लाख रुपे से लेके, as high as 72 करोड रुपे अब इस एट्रिमेंट किन केसेज में की जाती है, अगर इंसाइडर टेडिंग, अगर आप किसी कमपनी के मालिक है, MD है, या ऐसी पोजिशन पे है, जहाँ पे कमपनी की इंसाइडर इंफोमेशन जो सिर्फ आपके पास है, और कमपनी स्टॉक मार्केट पे लिस्टिड है, लेकिन वो इंफोमेशन का इस्तिमाल करके आप कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि उसे इंफोमेशन के कारण शाइड स्टॉक का प्राइज गिर सकता है, उस कमपनी का या चड़ भी सकता है, इसका फायदा अगर आप उठाते हैं, तो इसको इंसाइडर टेडिंग कहते हैं, P. P.I.T. Prohibition of Insider Trading का एक रूल कहता है, कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, इनफाक्ट एक कूलिंग पिरिड होता है, जब भी ये इंफोमेशन पब्लीक में सब को बताई जाएगी, उसकी करीब एक महीना पहले, आप उस इंफोमेशन का इस्तिमाल करके, कभी भी उस स्टॉक को ब बीचे-बीचे आती है, और उस cases में से भी settlement करने को ready हो जाता है, उसके लावा होता है SAST, देखे, भारी-बारी words है, लेकिन मतलब बहुत simple होता है, SAST का मतलब है substantial acquisition of shares and take-overs, सिधी बाचा में अगर किसी listed company के shares को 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 substantially high amount में खरीद लेता है, तो उसको सही time पे उस company को और at high quantity substantial तरीके से, तो वो एक तरीके से volume के base पे price को उपर या नीचे कर सकते हैं, इसके लावा सेकडो और complices होती है, जिसके break होले पे सेभी के दरफ से inspection शुरू हो जाता है, does not mean every time it ends up in settlement, कई बार penalty भी लगाई जाती है, लेकिन ये जानना भी जरूरी है कि आज तक सेभी ने क सकता है, बेट एक idea लगाया जा सकता है, अब कुछ cases की बात करते हैं, राकेज जुन जुन वाला, ये एक बहुत ही respected नाम है stock market में, जितने भी पुराने बड़े investor मिलेंगे आपको, कही ना कुछ ना कुछ पेच उनका insider trading में मिली जाएगा, अब राकेज जुन जुन वाला, तो वो price के sensitive, मतब price को change कर सकती है, अब ये information के पास थी, इन्होंने उस information को market में public किये बिना ही, after computers के shares को खरीदना शुरू कर दिया, इतना खरीदा कि ये shares की value 100 करोड रुपय थी, और जैसे ही ये information market में आई, after computers के आपर सके 10% on a daily basis हिट होने शुरू हो गए, सेभी का इस त settlement proposal भेजा, जिसकी total valuation करीब 37 करोड रुपय थी, जिसमें राके जुन जुन वाला करीब 18 करोड रुपय प्लस 6 करोड रुपया अलग से देने को तयार थे, जो कि उन्होंने illegal तरीके से या ill-gotten gains तरीके से कमाया था, इसके अलावा रिखा जुन जुन वाला 3 करोड 20 लाक, र फरवरी 24 2020 को एनसी में कुछ अजीब हुआ, इतना अजीब जो कि हिस्टरी में बहुत कम होता है, और उसके बाद आज तक नहीं हुआ है, हुआ ये कि 11 बच के 40 मिनिट में एनसी ने स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग को होल्ट कर दिया, बंद कर दिया, पॉस कर दिया, कह स्ट बचे तक NAC, BAC, MCX स्टॉक मार्केट के लिए ट्रेडर्स के लिए इनवेस्टर्स के लिए खोल दी गई, ताकि वो अपने पोजिशन को स्क्वेर आफ कर पाएं, लेकिन सेवी की नजर में ये एक बहुत बड़ा गुना था, जो कभी भी तो बारा नहीं हो सकता, सेव एंटिटीज डिफाइन की गई किन की जमेवारी बनती थी, NAC की, NCL की, जो के NAC के सर्वर्स को चलाती है, टेक कांपनी है, उसके लावाद तीन लोगों की, विक्रम लिवाए, जो के NAC के MD और CEO थे, विक्रम कुठारी, जो के NCL के MD थे, मिस्टर शिव कुमार भासिन, जो क NAC के CTO, Chief Technology Officer, जिसनका का होता है, यह सब की देखरेक करना, यह 5 NTS, NAC के उपर फाइन लगा, करीब 49.6,08,000 रुपए, NCL के उपर फाइन लगा, 22.88,000 रुपए, इन दोलों को जोडेंगे न, अगर आप, तो वो वैल्यू बन जाएगी, 72.64,08,000 रुपए, मत्ब बाकी ती लोगों के उपर, 0 fine, एक रुपया भी पेनल्टी लगाई गई, लेकिन यह कह दिया गया, कि अगले 6 महिने में आपको कुछ ट्रेनिंग्स करनी है, ताकि आप सीख पाए, कि यह गलती, दुबार ना हो सके, मत्ब पैसी का कोई पेनल्टी, इन तीन लोगों के उपर, CEO, MDs, CTOs के उपर नहीं लगाया गया, which is disappointing, अब LSD तो CB को 72 क्रोड रुपय दे दिये, लेकिन उस ट्रेडिंग सेशन को एक दम से बंद करने के कारण कितने ट्रेडर्स इंवेस्टर्स का कितना नक्सान हुआ था, उसका estimation कहा है, उनका पैसा कहा है, अगला केस, एक ब्रोकर का, का पास मैकसिमम तीन, साड़े, तीन हजार एक्टेव क्लाइट है, बहुत बड़ा ब्रोकिंग फर्म नहीं है, शायद आर्पू, एवरेज रवेन्यू पर यूजर जादा होगा, बट स्टिल, मार्केट में रीडेल लेवल पर बहुत जादा काम नहीं करते हैं, लेकिन इनके हजार एक्टेव क्लाइट के उपर चार शिकायते थी, बहुत जादा नंबर नहीं है, लेकिन फिर भी कालतीलाल चगरलाल सेक्योरिटिस ने कहा, आगे से सेवी को कि आपी केज रफा दफा कर दीजिए, हम आपको 31,20,000 रुपए देने को तयार है, बोस्ट लाइकली ये ब अगरे सेटलमेंट नहीं लिए जाती, और एक्टुल में उनके बुक्स का ओडिट होता है, और देखा जाता कि उनके क्लाइंट के साथ, एक्टुल में क्या किया जा रहा है, किस तरह से वो ब्रोकरे जनरेट कर रहे है, और 3000 क्लाइंट के बेस, वो 31,000,000 देने को तयार क्य उनके ICICI के अकाउंट में सेबी को दिखे, सिर्फ एक अकाउंट में देखे, और इसके अलावाएं इंटरस्ट लगाया गया, 12% ब्याज के हिसाब से, 6,5 करोड रुपए में पूरा कपूरा सेटलमेंट कर दिया गया, ये नहीं देखा गया, कि एक्टुल में PR सुंदर न Nonetheless, उस case में बापूफ चार्ड को कहा गया कि आपको अपने 17 करोड रुपए जो आपने कमाए है, वो सारे का सारे clients को refund करने है, तो ये एक चीज, same चीज, PR सुंदर के case में क्यों नहीं की गई, क्योंकि उनके case में settlement हो गया था, तो when it comes to settlement, Sibi, in some cases, grabs these opportunities, this should not be a way, penalty is the only thing, और ज जातर cases में उन लोग को पैसा मिलना चाहिए, जिनके साथ गलत हुआ है, किसी retail trader investor के साथ अगर पैसा गलत तरीकी से लिया गया है, तो settlement करके Sibi के पास जाने के बिजाए, वो पैस वापिस उस retail trader के पास पहुंचना चाहिए, that is one thing, Sibi should focus on and probably उसका एक solution निकालने की कोशिश कर लेकिन individuals को पता नहीं होता, अब पता लग गया होगा जायए, but nonetheless, अभी के दित्राइं, hopefully, आपको कुछ नया सीखने को मिला हो, जो भी लगा हो, comment section में जुरू पतेरेगा, और साथ में, our digital blogger को subscribe भी जुरू कीजएगा, क्यूंकि, we do all this, just to get in front of you as much as we can, और subscribe करेंगे, तो जादा हो पाएगा, अगले वीडियो जल्दी मिलेंगे, इसको देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बाई